स्विद्जर लैंड के खूब सूरज शहर दावोस में वर्ल्ड एकॉनमिक फोरुम का आगाज हो चुका है फोरुम में 119 सदा देशों के डेलिगेशन हिसा ले रहे हैं जिसमें 3000 से ज्यादा लोग शामिल हुए हैं भारत की 100 से ज्यादा कमपनियों के CEO और कई राज्यों के मुख्य मंत्री और वित्व मंत्री भी फोरुम में हिसा लेने के लिए दावोस पहुँच चुके हैं और दावोस से हमारे साथ जुड़ गई है हमारी Executive Editor स्वाती खंडेलवाल स्वाती इस बार दावोस में किन मुद्दों पर खास तोर से चर्चा हुनी है और भारत से कौन-कौन से World Economic Forum में हिसा लेने के लिए दावोस पहुँचे हैं जि-हा-जी बिजनेस एक मात्र देश का हिंदी बिजनेस यूज चैनल जो डावोस में है और यहां पर ऑप अश्रक्रीस पहुँच जस पर बात करेंगे जो global concerns हैं सारे nations की उस पर चर्चा होगी और क्या solutions होगे उस पर बाचीत होगी इंडिया की बात करो तो इंडिया से भी काफी बड़ा delegation as always आया है सौसे ज्यादा CEO's हैं और आप सारी बड़ी companies जिनके बारे में सोचते हो वो सबके रेप्रेजेंटेशन यहां पर हैं चाहें वो अम्बानी हो अदानी इन्फोसिस विप्रो टाटा महिंडरा यह सब यहां पर कई स्टेट्स भी हैं जिन्होंने काफी अच्छा प्रदर्शन किया चाहें वो तलंगाना है अंध्यप्रदेश है यह सब काफी प्रामिनेंट प्रामिनेंस में यहां पर और अपनी दूसरे नेशन से बातचीत कर रहे हैं इंडिया इंवेस्मेंट फोरम और प्लाटफॉर्म यहां पर बना है जा डिया पीपी सेक्रेटरी भी आए हुए तो एक ओवराल थीम जो की शेपिंग ग्लोबल आर है और अगर मैं बात करूं तो आई-टी, हेल्थ केर, एंवार्मेंट, एडुकेशन, डिजिटल, एकॉनमी, मोबिलिटी और सुस्टेनबिलिटी की थीम्स हैं जिन पर बातचीत हो रहे हैं ओवराल यहां पर तीन हजार से ज्यादा पार्टिसिपिंट्ट्स हैं अल ओवर और यह 49th यर है तावर्स का जो यह समिट हुई है और कुछ बड़े यूनो लीडर्स यहां पर वर्ल्ड के आए हैं जैसे एंजला मर्कल, जिपान के शिंजवाबे, न्यूजिलेंड के आडन, सेबास्टिन कुजू भी है, एराक, अफगानिस्तान, कोलोंबिया, पीरू, यूगांडा इन सब के भी यहां पर चीफ रेप्रेसेंटेटिव आए हैं, अगर तो तीन इंपोर्टन इसकुशन की बात करें, तो यहां पर अफ़कॉस ग्लोबल बॉर्ट टेंशन जो यूएस और चाइना के बीच में उस पर बातचीत हो रही है, जबकि दोनों ही कंट् जो यहां डिसकुशन में है, इंडिया की स्टोरी की भी बात करें, तो पास्टेस ग्रोइंग एकॉनमी है, काफी बुलिश हैं लोग इंडिया ग्रोफ स्टोरी पर 7.3 परसेंट अचीवबल है, जीडिप ग्रोफ तागिर जो आएम एफ ने भी बोला, तो एक ओवराल जहां इंडिया पे ज्यादा तर लोग बुलिश हैं और कह रहे हैं कि कंजंप्शन स्टोरी यहां की एक पॉजिटिव स्ट्रेंथ है, जो कि आगे भी चलेगी। दिनेश खारा से खास बाचीत के मारी एक्जेक्टिव एडिटर रास्वाती खंडियलवाल ने तो इस सब जो ग्लोबल अंसर्टिनिटीज के बीच में इंडिया की स्टोरी आपको कितनी इंटाक्ट दिखती है और आगे आने के आउटलूक कैसा है आपका इंडिया के लिए? मेरे विचार में जहां तक इंडिया का सवाल है इंड़िया एक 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 उनोमे ऐसी एकउनोमी है जो की ट्रेट से Esta마 लेकिन बहुत ज्यादा अफेक्ट्ट नहीं है जी करी स्टिक के बड़क्रह रहेगा मेरा ये मानना है और हो जहां तक ग्लूबल ड्रेट का इंपेक्स थ और अगर तक World Bank और IMF की रिपोर्ट को देखा जाए तो अगर ग्लोब में अगर इंडिया की एड्वांटेज में रहेगा और उससे फिसकल में एक और पॉजिटिव एंपेक्ट रहेगा जिससे की करंशी स्टिबल रहेगी यह मेरा मामला है सर एक और है रिकावरी को लेकर और जो स्ट्रेस्ट आसिट से सिस्टम में पावर सेक्टर अभी जूच रहा है और हो सकता है वहां पर और बड़े प्रॉब्लम्स आ जाएं तो उसको देखते हुए आपको स्ट्रेस्ट आसिट्स पर कितना कंसर्न है बिकोज अज़ा बिक लेंडर आपके ऊपर भी उसका डिरेक्ट इंपाट पड़ता है और एंपी लेवल्स पर भी आपको क्या लग रहे है आप आगे कैसे आउटलुक है उसको मेरा यह मानना है कि जब अन्सील्ट का प्रोसेस शुरू हुआ था तब जो एको सिस्ट्म जो ग्रेट होना था एंसील्ट के लिए और फॉर एट मेंटर इंपेर्ड असेट्स के लिए वो अविलिबल नहीं था जी बट इस दोरान जब से अन्सील्ट का प्रोसेस तो वो ए घर सेट्स के जिए रहा ही कि उनको उनके खृदार भी बत से और जहां तक पावर सासेट्स का सवाल है नतीकि पावर सैट्स में और जिसमें की रीज़नेबल प्राइस मिला है इसमें दूसरी चीज यहा है कि बेंक ने भी अपना प्रोविजेंग कवरेज रिशों इंपकि एबिलिटी भी इंपुम्मेंट हुई है तो इस करन्ट से मेरे को लगता है कि यह जो असेट्स जो क्रेट हुए है ओर आल इस यर्स जी ते विल बिन अपूशन तो फाइंड राइट वायर सो दैटल इवेंचली हेल्प इन बैंक्स के अलसो गटिंड वैल्यू फॉर पंजाब के वित्मंत्री मनप्रीट सिंग बादल भी दावोस पहुंचे हैं वो यहां दूसरे देशों को पंजाब में निवेश के लिए आमंतृत करेंगे मनप्रीट सिंग बादल से खास बात की जी बुजनस की एग्जेकिटिव एडिटर स्वाती खंडेलवाल ने ग्लोबलाइजेशन की बात करें तो आपका क्या इंपुट है हम अगर इंडिया ओवराल इंडिया में ग्लोबलाइजेशन के पॉइंट व्यू से और एकॉनमी की जो भी हालत है उसके पॉइंट व्यू से रफ्तार से हमाहंग होके ही चलना पड़ेगा जी तो पहली मरतबा पंजाब भी आज डावस में शामिल है कि एक तो दुनिया से सीखें कि दुनिया की रफ्तार क्या है और दूसरा है कि पंजाब को शोकेस करें क्योंकि सतर साल हमने हमारी जो एकॉनमी थी वो क्योंकि दूस्तान में अनाज की कमीटी तो पंजाब को एड़ फूर प्रोडूसिंग सेट अनाया गया पट अब हम चाहते हैं कि पंजाब जो है वो इंडेस्ट्रिल सेक्टर में सर्वेस इंडेस्ट्री में तो यह डाइवर्सिफिकेशन बहुत जरूरी है तो एक सीखने आए है और एक लोगों को बताने आए हैं कि पंजाब जो है इस ओपन फॉर बिस्नस